है और जिसमें क्या मेंशन है कि भाई डिजिटल इवैल्यूएशन होगा स्टूडेंट की कॉपीज का, और स्टूडेंट्स तो घबरा गए, आप लोग तो डर गए। क्यों भाई, कोई गलती की है आप लोगों ने एग्जाम में जो घबरा गए? कोई दिक्कत नहीं है, कंप्यूटर चेक कर लेगा कॉपी तो क्या हो गया, कुछ हो जाएगा क्या कंप्यूटर चेक कर लेगा तो कॉपी? वही होता है ना कि गलती किसकी तरह होती है, पीठ की तरह होती है, दूसरों की दिखती है पर अपनी नहीं दिखती। इसीलिए तो आप लोग घबरा गए हो भाई डिजिटल इवैल्यूएशन से। घबराना नहीं है बेटा, डिजिटल इवैल्यूएशन का मतलब ये है कि इस, इस नोटिस में ये मेंशन है। अब ऐसा कौन सा सॉफ्टवेयर बना है कि भाई जो आपकी थ्योरी लिखी है उसको भी चेक कर देगा? ऐसा तो मुझे नहीं लगता कि अभी तक कोई सॉफ्टवेयर बना है थ्योरी लिखी हुई थ्योरी को चेक कर देगा कंप्यूटर। नहीं कर पाएगा ना, अगर कर भी पाएगा तो सब फेल हो जाएंगे। जो, अ, सेल में अगर सेल जंक्शन पूछा है और उसमें सेल डिवीजन भी लिख के आता है और सब कुछ लिख के आता है और फिर उसके बाद वो पास हो जाए तो मुझे नहीं लगता कि ये बहुत मुश्किल हो जाएगा, है ना। चलिए अब देखो डिजिटल इवैल्यूएशन का मतलब क्या है। जब आप कॉपी लेते हो, आप, अ, आपने देखा है जब आपको कॉपी मिलती है, आंसर शीट मिलती है, तो, अ, लास्ट में टीचर्स क्या करते हैं, वो ऊपर वाला जो आपने फिल किया है, जहां पे अपना नाम, अ, सारी चीजें आपने फिल की है, वो उखाड़ के रख लेते हैं अपने पास, कॉलेज का होता है वो। फिर जहां हमारी कॉपी जाएगी वहां कैसे होगा, वहां तो हमारा नाम ही नहीं जाएगा। साइड में देखते हो ना आप रोल नंबर वगैरह लिखते हो, ठीक है, और उसमें एक, अ, स्कैनर लगा होता है क्यूआर कोड की तरह, वो होता है डिजिटल इवैल्यूएशन कि भाई वहां से आपकी कॉपी स्कैन हो गई, स्कैन होने के बाद आपका डाटा जो है वो सेव हो गया कि हाँ इस बच्चे ने पेपर दिया है, आपका रोल नंबर और ईच एंड एवरीथिंग उसमें आ जाएगी। वो होता है डिजिटल इवैल्यूएशन। क्लियर हो रहा है? इन्होंने यहाँ पे बहुत सारी चीजें मेंशन की है और लगभग अब ऐसा लगता है कि बहुत जल्द आप लोगों का रिजल्ट भी आ जाएगा, ठीक है। अगर मैं रिजल्ट की डेट की बात करूं तो नेक्स्ट वीडियो में मैं डेट भी रिवील करूंगी कि कब तक AKTU University का रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। तो अब इसमें देख लेते हैं, इसमें क्लियरली क्या मेंशन है, टीचर्स के लिए क्या बोला गया है। टीचर्स के लिए ये बोला गया है कि भाई जिस भी इंस्टीट्यूट से, अ, जो भी, अ, टीचर कॉपी चेकिंग के लिए आने वाला है, पढ़ लेते हैं एक बार ये नोटिस। कृपया उपरोक्त विषय विश्वविद्यालय के पत्र संख्या AKTU, अ, कंप्लीट उसकी संख्या दी हुई है, दिनांक 21 मार्च 2022 का संदर्भ ग्रहण करने का कष्ट करें। उक्त के संबंध में अवगत कराना है कि सत्र 22-23 के विषम सेमेस्टर की संपन्न कराई गई एवं संपन्न कराई जा रही परीक्षाओं की उत्तर पुस्तिकाओं का डिजिटल मूल्यांकन, डिजिटल इवैल्यूएशन संकलन सूची में निर्धारित मूल्यांकन केंद्र पर संपन्न कराया जाना है।
उक्त परीक्षाओं की उत्तर पुस्तिकाओं के डिजिटल मूल्यांकन की प्रक्रिया को गुणवत्तापूर्ण बनाने हेतु सामान्य मूल्य मूल्यांकनकर्ता एवं चुनौती मूल्यांकनकर्ता इत्यादि के रूप में सहयोग किए जाने हेतु आपके संस्थान में कार्यरत सक्षम शिक्षकों का विवरण निम्न प्रारूपों में भरते हुए हस्ताक्षरित कॉपी एवं सपाट कॉपी एक्सेल प्रारूप में कार्यालय में email ID faculty dot R E G at the rate A K T U dot A C dot in पर दिनांक 28 मार्च 2023 तक उपलब्ध कराने का कष्ट करें। इन्होंने बोला है कि भाई डिजिटल इवैल्यूएशन तो उन्हीं संस्थाओं के द्वारा हो जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो कॉपी चेकिंग के लिए जो टीचर्स जो फैकल्टी जानी है उनका कंप्लीट आप बायोडाटा फिल करके दे दीजिए। ये उन्होंने पर्टिकुलर ईमेल आईडी दी है और ये पर्टिकुलर उन्होंने फॉर्मेट दिया है कि उस फॉर्मेट में आप उनका डाटा फिल करके भेज दीजिए कि कितने टीचर्स किस इंस्टीट्यूट किस कॉलेज से जाने वाले हैं। ठीक है जी, तो घबराना नहीं है, डिजिटल इवैल्यूएशन ऐसा नहीं है कि कंप्यूटर आपकी कॉपी चेक करेगा, टीचर्स ही कॉपी चेक करेंगे, राइट। इवैल्यू डिजिटल इवैल्यूएशन को देख के बहुत सारे स्टूडेंट घबरा गए, कॉल्स मैसेजेस आने लगे, कमेंट्स आने लगे, तो मैंने सोचा भाई इसका क्लैरिफिकेशन देना आप लोगों को जरूरी है। आपको हर चीज के लिए अप टू डेटेड रखना मेरा काम है। बाकी आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करके बताएं कि आप लोगों के एग्जाम्स कैसे हुए हैं। I hope आपके एग्जाम्स बहुत अच्छे हुए हो, ठीक है, और बढ़िया ही करोगे आप लोग, घबराना नहीं है, रिजल्ट परफेक्ट आएगा, कोई दिक्कत नहीं है। बस wish you all the very best for your exams. Exams तो हो गए हैं, wish you all the very best for your result, wish you all the very very best for your bright future. आप लोग अच्छा ही करें अपने फ्यूचर में, बस यही कामना करता है BSP Pharmacy. बाकी नेक्स्ट सेमेस्टर की प्रिपरेशन जितना जल्दी हो सके स्टार्ट कर देना बेटा, क्योंकि सेकंड सेमेस्टर के लिए या फोर्थ सेमेस्टर के लिए अपन को इतना टाइम नहीं मिलता है, बहुत छोटा, बहुत शॉर्ट पीरियड मिलता है हमें इवन सेमेस्टर्स के लिए। ओड सेमेस्टर्स के लिए हमारे पास टाइम होता है स्पेसिफिक, लेकिन इवन सेमेस्टर्स के लिए हमेशा से ही हमारे पास कम टाइम होता है। अभी अगर आपके एकेडमिक कैलेंडर की मैं बात करूं तो जुलाई में आपके पेपर होना है, और जुलाई में पेपर होना है तो इसका मतलब क्या है कि भाई आपके पास मात्र बचते हैं ढाई महीना। अब ढाई महीने में आपको पढ़ना भी है, चीजें सीखनी भी है, पूरा सेमेस्टर भी तैयार करना है, उसके लिए प्रिपरेशन करनी स्टार्ट कर दो, ठीक है। एग्जाम के बाद कुछ दिन का गैप लेना है, बिल्कुल जरूरी भी है रिफ्रेशमेंट, एक हफ्ते का गैप लो, लेकिन उससे पहले आप लोग कोर्स ज्वाइन करके रखो, आपके घर पे नोटबुक डिलीवर हो जाएगी। कोर्स का प्राइस इंक्रीज नहीं हुआ है, फैसिलिटीज हमने बहुत सारी इंक्रीज कर दी है, जैसे कि मॉडल पेपर्स इस बार आपको नोटबुक के अंदर ही मिलेंगे, टेस्ट सीरीज भी मिलेगी मॉडल पेपर्स के अंदर ही, और जैसे ही आप आ, आ, अपना एक्सरसाइज कंप्लीट करोगे तो उससे आपका काफी प्रैक्टिस भी हो जाएगा हर यूनिट के बाद। तो बहुत सारी फैसिलिटीज इस बार हमने एक्स्ट्रा की हैं, अपने कोर्सेज के अंदर भी बहुत सारी चीजें इंप्रूव की हैं। तो आप लोग जाके विजिट करें, कोर्स में ज्वाइन करें, प्राइस वही सेम रहेगा, प्राइस में मैंने कोई भी इंक्रीमेंट नहीं करवाया है, ठीक है बेटा। जितना जल्दी हो सके ज्वाइन कर लें, घर पे नोटबुक पहुंच जाएगी आपके। और मैं हमेशा बोलती हूँ, जब आप लोग एग्जाम से पहले कोर्स में ज्वाइन करते हो तो उसमें आप लोगों का लॉस है। क्यों? अगर आप अभी ज्वाइन कर लोगे तो आप वो सारी चीजें गेन कर पाओगे जो कि जब आप एग्जाम टाइम पे ज्वाइन करते हो पैसा उतना ही देना है लेकिन चीजें आप उतनी गेन नहीं कर पाओगे, राइट। तो ये सही टाइम है, सही डिसीजन है आप लोगों का, जाके कोर्सेज में ज्वाइन करें, विजिट करें। ज्यादा जानकारी के लिए हेल्पलाइन नंबर से संपर्क करें। मिलेंगे नेक्स्ट ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।